Hello friends, my name is Amit and welcome to ADTech. Smartphone तो आपको सबको पता होगा, आजकल हर किसी के पास Smartphone होता ही है। Smartphone के बगैर आजकल कुछ भी नहीं चलता है। आप Smartphone को अगर आप घर से बाहर निकल रहे हो तो भी आप अपने Smartphone के साथ एक पावर बैंक तो कैरी करते हैं, क्योंकि कितना भी ज़्यादा बड़ा mAh का battery हो, आपको पूरे दिन की battery बैकअप तो मिलती ही नहीं है। या आप घर पे भी होते हो तो कंटिन्यू आप चार्जिंग लगाते रहते हो। तो आज मैं आपको एक छोटी सी tip बताऊंगा जिससे आप अपने Smartphone की battery को ज़्यादा समय तक पावर save कर सकते हो, जो कि आपको पूरे दिन की battery एटलीस्ट पूरे दिन की battery बैकअप दे सके। तो इस वीडियो में मैं ऐसी छोटी सी छोटी tip बताऊंगा, तो let's start. पहले tip में मैं बताना चाहूँगा स्क्रीन ब्राइटनेस। अगर आप सेटिंग में जाते हो उसके बाद आपको डिस्प्ले की सेटिंग में जाना होगा, जहाँ पे आपको एडेप्टिव ब्राइटनेस का एक सेटिंग मिलेगा, उसे आप ऑफ कर दीजिए। इसे ऑफ करने के बाद आपको जब कोई भी अगर इंडोर में होते हो या आप जब आउटडोर में होते हो तो जो आपका जो ब्राइटनेस लेवल है वो अचानक से कम ज़्यादा नहीं होता है, जिससे आपको अपने हिसाब से सेट कर लीजिए। तो जिससे क्या होगा कि आपका जो ब्राइटनेस है वो आपका जो कम ज़्यादा होता है उससे आपका जो पावर ज़्यादा कंज्यूम होता है वो नहीं होगा, जिससे आपका जो battery है कुछ समय के लिए आपको सेव होता रहेगा। सेकेंड tip के लिए भी आपको सेटिंग में जाकर डिस्प्ले सेटिंग में जाना होगा। जैसे आप डिस्प्ले सेटिंग में जाते हो वैसे आपको स्लीप टाइम दिखेगा। तो स्लीप टाइम को क्या कीजिए कि आप उसे कम कीजिए, जिससे क्या होता है कि आप अगर 30 सेकेंड रखते हो तो 30 सेकेंड तक आप कुछ भी Smartphone में काम नहीं करते हो तो 30 सेकेंड के बाद आपका Smartphone जो है अपने आप लॉक हो जाएगा, जिससे आपका जो डिस्प्ले है वो ब्राइट नहीं यानी चलता नहीं रहेगा, जिससे आपका जो पावर save होएगा। तो ये भी एक अच्छा tip है, इसे भी आप यूज़ करके देखिए। tip नंबर 3 में आपको साउंड और नोटिफिकेशन में से जाके वाइब्रेशन को बंद करना होगा। तो आप उसके लिए सेटिंग में जाकर साउंड एंड नोटिफिकेशन में जाइए, वहाँ से आप जो आपको कॉल के वाइब्रेट आते हैं उसे बंद कर दीजिए। साथ ही डिफ़ॉल्ट अदर साउंड में भी आपको जो चीज़ नहीं चाहिए, जैसे कि आप लॉक स्क्रीन होता है तो साउंड जो आता है वाइब्रेट का, या फिर डायल पैड टोन्स, ये सब भी में जो वाइब्रेट टोन है उसे बंद कर दीजिए। ये करने से क्या होगा कि आपका जो Smartphone का जो मोटर होता है जो कि वाइब्रेट होता है वो नहीं होगा, जिससे आपका जो Smartphone का battery है उस पर लोड नहीं बढ़ेगा और जो आपका पावर है वो सेव होगा। तो ये भी एक अच्छा tip है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने Smartphone के battery save करने के इसमें। tip नंबर 4 में आप अगर कोई भी अपने Smartphone के वॉलपेपर रखते हैं, जैसे कि लाइव वॉलपेपर रखे, तो उसे आप चेंज कर लीजिए। उसके जगह पे कोई भी डार्क वॉलपेपर चूज़ कीजिए, जिससे क्या होगा आपके Smartphone की जो LED जलती है Smartphone में तो वो कम जलेगी, जिससे आपका Smartphone की पावर save होते रहेगा। तो कोई भी लाइव वॉलपेपर को होगा या कोई भी आपका जो ब्राइट वॉलपेपर होगा उसे चेंज कर लीजिए और उसके जगह पे कोई भी डार्क वॉलपेपर को डाउनलोड करके उसे सेट कर लीजिए, जिससे आपका पावर save होता रहेगा, जो कि आपकी battery के लिए अच्छा है।
अगले tip में आपको क्या करना है, आपको जो ऐप की नोटिफिकेशन नहीं चाहिए उसे बंद करना होगा, जिससे क्या होगा, आपको जो नोटिफिकेशन आते रहते हैं जो ऐप की आपको ज़रूरत नहीं है, तो जिससे आपका नोटिफिकेशन आने से आपका जो Smartphone इंडिकेट होता रहता है, जिससे आपकी battery ज़्यादा चलती रहती है। तो इसे क्या कीजिए, आप जिस ऐप को नहीं चाहते नोटिफिकेशन उसे आप ऑफ़ कर दीजिए। उसके लिए आपको साउंड एंड नोटिफिकेशन में जाना होगा। साउंड एंड नोटिफिकेशन में जाने के बाद आपको ऐप नोटिफिकेशन में जाकर जिस ऐप की नोटिफिकेशन नहीं चाहिए उसे ब्लॉक करना होगा। यहाँ से आपको ब्लॉक ऑल का ऑप्शन मिल जाता है, या आप यहाँ से सेटिंग चेंज कर सकते हो। तो ब्लॉक ऑल पे क्लिक करने के बाद आपको उस ऐप से रिलेटेड नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे। जैसे जिस जिस ऐप का आपको नोटिफिकेशन नहीं चाहिए उसे आप यहाँ से बंद कर सकते हो, जिससे आपका जो नोटिफिकेशन आने बंद हो जाएंगे उस ऐप से रिलेटेड। यहाँ से सभी ऐप को भी आप रीसेट कर सकते हो। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है जिससे आपको जो ऐप के अनसोर्सेस ऐप्स के जो नोटिफिकेशन आते हैं वो ऐप के नोटिफिकेशन आने बंद हो जाएंगे, जिससे आपके जो पावर है कुछ टाइम के लिए सेव होता रहेगा। अगले tip में आपको क्या करना होगा, अपने जो Smartphone के सभी एप्लीकेशंस और जो Smartphone है उसे अप टू डेट रखना होगा, जिससे क्या होता है कि कंपनी अगर आपको कोई भी अपडेट देती है तो उसमें वो अपना जो कंपनी है वो battery को इम्प्रूव करती है या कोई भी बग्स या सिक्योरिटी को इम्प्रूव करती है। तो अपना जो अबाउट फ़ोन में जाके अपना जो सिस्टम अपडेट है उसे हमेशा अप टू डेट रखिए। सिस्टम को अपडेट रखने से जो आपके Smartphone में जो सभी चीज़ें वो इम्प्रूव होती रहती है। साथ ही अपना जो भी ऑल एप्लीकेशन है उसे प्ले स्टोर में जाके आप अपडेट कर लीजिए। आपका जो सभी ऐप से अपडेट रहने से क्या होता है कि आपका जो battery है उस पर थोड़ा बहुत तो भी फ़र्क पड़ेगा, जिससे आपका जो battery है वो सेव होता रहेगा। अगली tip में आपको मैं बताऊंगा कि आपका जो सभी ऐप्स है उसके जो बैकग्राउंड डाटा रिस्ट्रिक्ट करना होगा। उसके लिए आपको सेटिंग में जाकर आपका जो डाटा यूजेस है उसमें जाना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड बैकग्राउंड डाटा का ऑप्शन पे ओके करना होगा, जिससे क्या होगा कि आपका जो डाटा यूज़ करता रहता है, जो एप्लीकेशन है कंटिन्यू जो रनिंग में रहता है वो कंटिन्यू आपका जो है रनिंग में नहीं रहेगा, जिसे वो आपका जो रिस्ट्रिक्ट करके रखेगा, जिससे आपका जो एप्लीकेशन है कंटिन्यू रनिंग में नहीं रहेगा, जिससे आपका जो battery है वो सेव होता रहेगा। ये एक अच्छा ऑप्शन है जिसे आप ऑन करके रखने से आपका जो बैकग्राउंड का डाटा है वो रिस्ट्रिक्ट होता रहेगा, यानी जो बैकग्राउंड में डाटा वो नहीं चलेगा, जिससे आपका जो battery है वो सेव होता रहेगा। तो इसे भी ऑन करके रखिए, जिससे आपका जो battery है वो थोड़ा बहुत तो सेव होता है। अगली tip में मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जब बाहर होते हो या कभी भी आप जो वाईफाई या ब्लूटूथ वगैरह का यूज़ नहीं करते तो उसे बंद करके रख दीजिए। जैसे कि आप वाईफाई नहीं यूज़ करते तो उसे बंद कर दीजिए, ब्लूटूथ को भी आप बंद कर सकते हो। साथ ही जो लोकेशन होता है लोकेशन को भी ऑफ कर सकते हो, या लोकेशन की सेटिंग में जाके अपने हिसाब से लोकेशन को सेट कर सकते हो। अगर आप डाटा यूज़ नहीं कर रहे तो उसे भी बंद कर दीजिए। ये छोटी छोटी tips से आपकी जो battery है उसमें थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा।
अगली tip में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो भी Smartphone में जो वेजेस होते हैं उसे आप निकाल दीजिए, रिमूव कर दीजिए। साथ ही आप अगर जो ऐप का यूज़ नहीं करते हैं पर्टिकुलर, तो उस ऐप को अनइंस्टॉल कर लीजिए, जिससे आपका जो ऐप से आपको स्पेस तो बढ़ेगा, साथ ही आपका जो ऐप जो रनिंग में रहता है वो भी नहीं रहेगा। तो आप जो ऐप का यूज़ नहीं करते हैं जिसको, तो उसे आप अनइंस्टॉल करके कर दीजिए। साथ ही आप अपने जो Smartphone में जो रनिंग ऐप्स चलते रहते हैं उसे किल कर दीजिए। ऑल ऐप को आपको किल करना होगा, जिससे आपका जो Smartphone में कोई भी ऐप चलता नहीं रहेगा, जिससे आपका जो battery है वो सेव होता रहता है। अगले और लास्ट tip के बारे में बताऊँ तो मैं आपको एक ऐप बताऊंगा Greenify, जिसको आप प्ले स्टोर से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। ये ऐप में अच्छे खासे रेटिंग मिले। Greenify app जो है उसे आप डाउनलोड कर लेने के बाद आपको ये ऐसे 3 ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें आपको प्लस के इसमें ऐड करना होगा। ये ऐप क्या करता है कि आपको जो भी ऐप यूज़ नहीं होता है उस ऐप को बैकग्राउंड में रनिंग में बंद कर देता है, यानी आपका जो battery है उसे सेव करने में मदद करता रहता है। तो इसमें आपको क्या करना होगा, आप जो ऐप को यूज़ नहीं करते हैं वहाँ पे जाके आपको प्लस के साइन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको जो ऐप आप यूज़ नहीं करते, जैसे कि मैं पेटीएम ऐप को करके दिखा देता हूँ, पेटीएम 91 Mobile, इस पर आपको उसके बाद साइन करना होगा, उसके बाद हाइबरनेशन करना होगा। उसके बाद आपको प्लस यहाँ पे ZZZ का ऑप्शन होगा, ZZZ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद वो हाइबरनेट हो जाएगा, जिससे आपका जो वो ऐप है वो पूरा काम करना बंद कर देगा। आप जैसे ही इस ऐप को ओपन करेंगे ये ओपन नहीं होगा। इसके बाद आपको अगर ये आपको फिर से यूज़ करना है तो यहाँ पे माइनस के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, जिससे ये आपको फिर से यूज़ कर सकते हो। तो ये ऐप अच्छा है, जहाँ से आप इस ऐप को आप हाइबरनेट करने के बाद अपना जो battery है उसे सेव कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको battery save होने के कुछ आसान से tips बताए हैं, जिसके इस्तेमाल से आप अपने Smartphone की battery को कुछ इम्प्रूव कर सकते हो और सेव भी कर सकते हो, जिससे आपको फुल डे की battery backup at least मिल जाए। तो ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और ऐसे ही वीडियो को देखते रहने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye friends.